तो आइए चलिए एक प्रश्न देखते हैं जिसमें दिया गया है कि एक वृत्त जिसका केंद्र ओ और क्यू ओ आर वृत्त का व्यास है, जिसकी लंबाई आठ सेंटीमीटर है, जबकि कोण पी ओ आर एक सौ बीस अंश है, किसी बाह्य बिंदु पी से खींची गई स्पर्श रेखा पी क्यू है, तब ओ पी तथा पी क्यू की लंबाई ज्ञात कीजिए। अभी इस प्रकार के जो प्रश्न होते हैं इनमें चित्र नहीं दिया गया होता है, चित्र नहीं दिया गया है तो हमें चित्र बनाना पड़ता है और बनाना पड़ता है तो शुरुआत करनी पड़ती है। शुरुआत कैसे करेंगे, आइए थोड़ा सा प्रयास करते हैं समझने का, जहाँ पे हमने चित्र बनाया है। तो एक वृत्त जिसका केंद्र ओ है, तो हमने लिख लिया वृत्त का केंद्र ओ है। ये इसका व्यास है जो कि आठ सेंटीमीटर का है, तो हमने लिख लिया व्यास क्यू ओ आर बराबर आठ सेंटीमीटर। ठीक, ये 120 अंश है, इसको भी हमने यहाँ पे लिखा है और ये भी लिख दिया है कि बाह्य बिंदु पी से खींची गई स्पर्श रेखा पी क्यू है, तो वो भी हमने लिख दिया है। इसमें है नहीं लिखा, आप है लिख दीजिएगा। बस ये क्या है, क्वेश्चन को लिखने की शुरुआत होती है, ये तरीका होता है ता, ताकि आपको समझ में आए। अब वृत्त का केंद्र है ओ, तो हमने यहाँ पे क्या बनाया है, यहाँ पे क्या देखो, एक हमने वृत्त बना दिया, ठीक, एक हमने सर्कल ड्रॉ कर दिया। चलो यहाँ नहीं बताते हैं, यहाँ एक सर्कल ड्रॉ कर दिया, ऐसे वृत्त बना दिया, ठीक। वृत्त बनाने के बाद क्या था उसमें कि व्यास दिया था, तो हमने एक व्यास खींच लिया। व्यास सीधी लाइन खींचने के लिए अपने पास अपने ऑप्शन है, है तो नहीं पर कर सकते हैं। मान लीजिए ये व्यास हो गया। अब इसका केंद्र था, केंद्र मान लीजिए यहाँ पे है होगा। अब उसका नाम दिया था क्यू ओ आर, तो यहाँ पे हमने क्यू रख दिया, या यहाँ पे हमने क्यू रख दिया, यहाँ पे ओ रख दिया, यहाँ पे आर रख दिया। एक बाहर बिंदु लेना था और पी से स्पर्श रेखा भी खींचनी थी, तो यहाँ पे स्पर्श रेखा देखिए इसके साथ स्पर्श रेखा ऐसे जाएगी, तो यहाँ पे हमने पी रख दिया। इसको देखिए ये मिलाने की ज़रूरत नहीं थी, पर हमने ज़बरदस्ती ऐसे मतलब गलती से मिला दिया था। पर हमारी ज़रूरत क्या है, हमारी ज़रूरत है कि भैया एक ऐसा पी से ओ को मिलाते हुए एक रेखा खींचनी चाहिए, ताकि क्या होगा, यहाँ पे देख सकते हैं कि कोण 120 अंश वो ऑलरेडी दिया था। वहाँ पे जब पढ़ेंगे तो वो लिखा है कि पी ओ आर जो अपना है वो कितना है, 120 अंश है, तो यहाँ पे 120 अंश। अब ये स्पर्शी है तो 90 अंश का कोण बनेगा, और यहाँ पे देखिए ये पूरा 180 अंश होता है, 180 में से 120 घटाएंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, 60 बचेगा। ये हो गया। पूरा व्यास कितना था, 8 सेंटीमीटर का था, तो ये आधा आधा कितना का हो जाएगा, चार चार सेंटीमीटर का हो जाएगा। तो यही सबको सोच के हमने ये साफ सुथरा सा चित्र बनाया है जो आपके सामने दिखाई दे रहा है। ठीक, अब क्वेश्चन को किया कैसे गया है, वो समझ लीजिए। पहले शुरुआत की है, शुरुआत कैसे की है कि देखिए यहाँ पे पहले तो हमने लिख दिया इस त्रिभुज में, किस त्रिभुज में, पी क्यू ओ त्रिभुज में। यहाँ पे नब्बे अंश की बात हमने की थी तो हमने यहाँ पे लिख दिया नब्बे अंश, क्योंकि स्पर्श रेखा त्रिज्या पर लंब होती है। किसी भी वृत्त की स्पर्श रेखा उस त्रिज्या पर, उसके त्रिज्या पर लंब होती है। तो इसके आधार पर हमने यहाँ पे जो ये नब्बे अंश का चिन्ह बनाया है उस उसी चीज़ को यहाँ पे प्रूव किया, लिखा है। अब यहाँ पे हमने बताया था कि ये 180 अंश अंश का, यहाँ पे देखो होता क्या है, यहाँ पे पूरा 180 अंश होता है, यहाँ पे 120 ऑलरेडी दिया है तो ये 60 होगा। उसको लिखा कैसे जाएगा, लिखना पड़ेगा ना भाई, लिखना पड़ेगा। तो हमने लिखा कि पी ओ आर, यानी ये पी ओ आर ये कोण था, ठीक है, ये 180 माइनस इतना होता है, ये वाला कोण का वैल्यू नाम लिखा है। अब ये रैखिक युग्म है, इस वजह से ऐसा होता है, ठीक। रैखिक युग्म में नहीं, एक सीधी रेखा में बने हुए कोणों का योगफल एक सौ अस्सी अंश से होता है। तो घटा दिए तो हमको कितना मिल गया, साठ अंश। तो इस साठ अंश को जस्टिफाइड कर दिया। और ये पूरा व्यास आठ सेंटीमीटर का होता है, तो इसका आधा जो होगा वो त्रिज्या होगी, वो कितने होगी, उसके आठ के आधा चार सेंटीमीटर। तो यहाँ पे क्यू ओ बराबर क्यू आर बाई टू, आठ बटे दो, चार सेंटीमीटर त्रिज्या का व्यास, त्रिज्या व्यास की आधी होती है, ये लिख दिया। लिखने के बाद अब हमें क्या है, मेनली इस त्रिभुज का ही ज़रूरत पड़ने वाली थी आगे, तो हमने एक और चित्र बना दिया, उसी त्रिभुज को लिखते हुए यहाँ पे पी हो गया, ये क्यू, यहाँ पे ओ, आर की ज़रूरत नहीं है, ये चार है, यहाँ पे नब्बे अंश दिखाई दे रहा है, यहाँ पे साठ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे लगेगा त्रिकोणमिति, त्रिकोणमिति लग करके ही आप उत्तर दे सकते हो और अन्यथा इसमें और, और कुछ लगेगा नहीं, मतलब यही लग सकता है। अब लाल बड़े कक्का आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पे साठ अंश दिया है तो ये आधार होगा, ये लंब होगा, ये कर्ण होगा। तो हमने टेन साठ लगा दिया, टेन क्यू लंब बटे आधार, लंब हो गया अपना ये पी क्यू, आधार हो गया क्यू ओ। तो रख दिया टेन साठ का मान रूट थ्री होता है, इसकी वैल्यू नहीं पता है, इसकी ओ क्यू ये नीचे वाले का पता है चार, तो चार रख दिया, चार के इधर गुणा करा दिया, चार रूट थ्री सेंटीमीटर मिल गया, यानी पी क्यू की लंबाई हमें मिल गई ईजिली, बहुत ही आसानी से मिल गई। अब हमें चाहिए था आ, ये ओ पी, ओ पी कितना है, तो ये अपना कर्ण है, ये अपना आधार है जो हमको पता है। तो आधार और कर्ण कहाँ पे आते हैं, कॉस में आते हैं। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है लाल बटे का में कॉस में आते हैं। कॉस की कॉस साठ हमने रख दिया, कॉस साठ बराबर आधार बटे कर्ण होता है, आधार ये हो गया क्यू ओ और कर्ण हो गया पी ओ, तो ये रख दिया। इसकी वैल्यू चार थी, चार रख दिया, कॉस साठ का मान वन तो वन अपॉइंट टू होता है, चार दूनी या आठ हो गया, इसका इधर गुणा हो गया, मतलब गुणा हो गया ना, तो अपना जो पी ओ की वैल्यू है वो चार दूनी या आठ सेंटीमीटर आ गई।
इस प्रकार से इस प्रश्न का उत्तर प्राप्त किया जा सकता है, ऐसे ही इस प्रश्न का उत्तर प्राप्त होगा। I think कि आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। अपने जो भी सवाल हैं हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़िए, वहाँ पे भेजिए। कोशिश करेंगे कि आपको जल्द से जल्द उत्तर बता पाएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।